चलिए दोस्तों, अब वीडियो पार्ट सिक्स शुरू करने जा रहे हैं। अभी तक के सारे पार्ट जो है वो अच्छे से देख लेना, ठीक है। प्लेलिस्ट की लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। प्लेलिस्ट ही एक पूरी बना दी है जहाँ पे आपको सारे वीडियो पार्ट्स एक साथ मिल जाएंगे, ठीक है, ताकि आपको जो है फाइंड आउट ना करना पड़े। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए आपके सामने है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है और छोटा क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे मिस्टर डेविड यहाँ पे दिया गया है, इंडियन सिटीजन है, फोर्टी ईयर्स जो है उनकी एज है। अब गवर्नमेंट एम्प्लॉय है और गवर्नमेंट एम्प्लॉय है इसके लिए जो है उन्हें जो है आउटसाइड इंडिया ट्रांसफ़र किया गया है, कनाडा यहाँ पे नाम दिया गया है और वहाँ पे आपको ट्रांसफ़र कर दिया गया है। अब नीचे कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू के लिए ईयर। सैलरी जो है ऑलरेडी कंप्यूटेड है। कंप्यूटेड का मतलब हुआ कि वहाँ पे जो भी डिडक्शन वगैरह है वो, वो आपका माइनस हो चुका है, आपको यहाँ पे कोई भी चीज़ें माइनस नहीं करनी है, ठीक है। ये पूरी आपकी इनकम ही कैलकुलेट कर दी गई है सैलरी की, ठीक है। तो ये जो फाइव लाख रुपीज़ है वो आपकी सैलरी है। उसके बाद फॉरेन अलाउंस दिए गए हैं, उसके बाद इंटरेस्ट ऑन फिक्स्ड डिपॉजिट जो है फ्रॉम बैंक इंडिया की है। और फिर आपको यहाँ पे कहा गया है कि income from agriculture in Nepal. अब देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव मतलब कि वीडियो पार्ट फाइव जो है आपने मेरे साथ देखा है पिछला, इसकी पिछला ही वीडियो अगर आपने अच्छे से देखा है तो वहाँ पे मैंने बोला था कि एग्रीकल्चर इनकम जो इंडिया की है वो एग्जाम्प्टेड होती है, मतलब कि उसे आपको इनकम नहीं माननी। लेकिन देखिए यहाँ पे इंडिया की इनकम नहीं है, ये तो नेपाल की इनकम है, ठीक है। तो ये इंडिया की इनकम नहीं है, इसलिए इंडिया में वो एग्जाम्प्टेड नहीं है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे हाउस प्रॉपर्टी भी दी गई है, नेपाल की है, ठीक है। ये दोनों चीज़ें नेपाल के लिए है। यहाँ पे कहा गया है कि कंप्यूट आपके ग्रॉस टोटल इनकम आपको लेनी है। अब देखिए ग्रॉस टोटल इनकम है, इंडियन सिटीजन है, तो ये जो है आउटसाइड इंडिया की इनकम है वो हमसे कोई रिलेशन नहीं रखती है, ठीक है। आउटसाइड इंडिया है तो उसे तो हमें देखना ही नहीं है, तो उसे तो हमने सबसे पहले कट आउट कर दिया। अब देखिए फॉरेन अलाउंस एक पहले देख लीजिए आप, अगर गवर्नमेंट जो है एम्प्लॉय को जो आउटसाइड इंडिया गया है उसके लिए अलाउंस दिया जाता है तो वो एग्जाम्प्टेड है, उसे आपको इनकम नहीं माननी है। हमेशा याद रखिए फॉरेन अलाउंस जो गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है एम्प्लॉय को आउटसाइड इंडिया गए इसलिए उसे फॉरेन अलाउंस किया जाता है। तो फॉरेन अलाउंस जो है वो एग्जाम्प्टेड होगा, आपको इनकम में इंक्लूड नहीं करना है, ठीक है, इंक्लूड नहीं करेंगे आप इनकम में। तो बचा कितना, सैलरी जो है वो आपकी इनकम बची five lakh rupees already computed है, इसमें जो है आपको डिडक्शन माइनस नहीं करना है, ठीक है, ऑलरेडी कंप्यूटेड है उसने बोला है, इसलिए फाइव लाख रुपीज़ आपकी इनकम। और जो ये इनकम इंटरेस्ट जो है, interest on fix deposit income हुई है वन लाख, वो आपकी इनकम है। तो टोटल जो है आपका यहाँ पे दो चीज़ें आपको इनकम में ऐड करनी है। टोटल कितना हुआ फाइव लाख और plus six lakh, sorry plus one lakh is equal to six lakh.
यहाँ पे आपका आंसर आ रहा है, हाँ जी, तो सिक्स लाख रुपीज़ आपकी जो है टोटल इनकम आ चुकी। सारी इन्फॉर्मेशन मैंने डिस्कस कर दी है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको लिखनी पड़ेगी, जो मैंने आपको बोला, जो मैंने आपको जो जो चीज़ें बोली है वो यहाँ पे लिखी गई है, तो इसको आपको लिखना पड़ेगा। इसको लिखे बिना जो है आपके मार्क्स नहीं अलॉट होंगे, ठीक है। तो इसे एक बार रीड कर लीजिए, जो मैंने बोला है वही है, ये सिर्फ आपको पढ़ लेना है एक बार, ठीक है। तो बस यही है, क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, question number seven, video number seven में, ठीक है।